हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Doubtnut JEE Hindi medium channel पर, जो कि बन चुका है हिंदुस्तान का सबसे लोकप्रिय चैनल। जी हाँ बच्चों, और मैं हूं आपका अपना फिजिक्स टीचर सौरभ अग्रवाल सर। जी हाँ बच्चों, आज एक और बेहतरीन टॉपिक, एक और धमाकेदार टॉपिक कि आखिर JEE करनी ही क्यों है सर। बार बार कह रहे हो JEE कर लो, JEE कर लो, JEE कर लो, करनी ही क्यों है JEE? क्या फायदे हैं JEE के, और नहीं करें तो क्या नुकसान हो जाएगा? आज इसी टॉपिक पर बात करूंगा। बढ़िया और धमाकेदार टॉपिक मिल गया मेरे को। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर यार हम परेशान हो गए, सब लोग यही बोलते हैं बारहवीं कर ली या बारहवीं में अभी आए हो या दसवीं के बाद मैथ ले रहे हो। तीनों ऑप्शन है। दसवीं के बाद मैथ ले रहे हो, सब लोग बोलते हैं JEE करो, JEE करो, JEE करो। या हम ग्यारहवीं से बारहवीं में आए हैं तो भी बोलते हैं भैया बारहवीं के साथ साथ JEE की तैयारी कर लो। सर बारहवीं पास कर चुके अभी भी लोग बोल रहे हैं कि JEE कर लो, JEE कर लो, पर JEE करनी ही क्यों है भाई? कारण बताता हूं। सबसे पहली चीज तो ये जान ले कि JEE करने से नुकसान कुछ भी नहीं है। मैं सच बता रहा हूं, JEE करने से नुकसान कुछ नहीं है, जो भी है सब फायदे ही फायदे हैं। अब फायदे समझाता हूं। देखिए, आप बच्चे दो साल मैथ पढ़ते हो, बहुत दिल से बात करूंगा, JEE की तैयारी करना मतलब मैथ पढ़ना, ऑब्वियस सी बात है। आप मैथ पढ़ते हो, आप फिजिक्स पढ़ते हो, आप केमिस्ट्री पढ़ते हो, आपका दिमाग खुलता है, आपके अंदर फाइटिंग स्पिरिट आती है, आप सवालों की प्रैक्टिस करते हो, क्वेश्चनों से जूझते हो पूरी साल भर या पूरी दो साल आप क्वेश्चन से जूझते हो, आप हर क्वेश्चन में दिमाग लगाते हो, आपकी ब्रेन डेवलप होता है बहुत तगड़े तरीके से। आप हर क्वेश्चन में अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हो, तो ये जो छोटा सा अटेम्प्ट है ना, ये पता नहीं आपकी लाइफ में कितना बड़ा डिफरेंस क्रिएट करेगा जब आप आने वाले समय में कुछ कुछ बड़ा करने चाहोगे, क्योंकि आप फाइटर हो। जीते या नहीं जीते वो अलग चीज है, सिर्फ तैयारी करने का फायदा बता रहा हूं मैं कि अगर आप तैयारी करो, जीत गए तो अच्छी बात है, नहीं भी जीते ना तब भी नुकसान कुछ भी नहीं है। ध्यान रखना इस चीज का, हमेशा फायदे का सौदा है। JEE aspirant always fighter fighters होते हैं, हमेशा का देखा गया है। और वो ये हो सकता है कि इस पेपर में सफल ना हो, लेकिन ये देखा गया है कि जो बच्चा JEE की ईमानदारी से तैयारी करता है वो भविष्य में कहीं ना कहीं एक अच्छा सफल व्यक्ति जरूर बनता है। ये JEE की ताकत है, इसलिए करनी है JEE. दूसरी चीज, आप मैथ में बहुत तेज हो जाते हो, आप मैथ की अच्छी प्रैक्टिस करते हो, क्वेश्चंस लगाते हो, मैथ दिमाग चलने लग जाता है। तो जब आप आगे चल के, कोई बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं, नहीं सर मेरे को तो गवर्नमेंट में ही जाना है, तो बहुत सारे ऐसे गवर्नमेंट एग्जाम्स भी होते हैं जिनमें रीजनिंग मानते हैं, जिसमें जिसमें हम ना छोटी छोटी मैथमेटिक्स मांगते हैं। आपकी कैलकुलेशन इतनी फास्ट हो जाती है कि आप उन एग्जाम्स को बहुत इजीली क्रैक कर सकते हो। मेहनत लगती है, पढ़ना पड़ता है, लेकिन आपका दिमाग ज़्यादा चलता है। जिन बच्चों के पास मैथ नहीं होती है उन बच्चों को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है कंपेरेटिवली जो बच्चा मैथ लेके नहीं फिर गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करता है। ये देखा गया है, ये मैं प्रैक्टिकल बात बता रहा हूँ।
तो ये एक फायदा भी होता है। मैंने कहा ना, मैथ ले लो, JEE की ईमानदारी से तैयारी कर लो, उसके बाद भविष्य में तुम कहीं नहीं रुकोगे, क्योंकि तुम्हारे पास मैथ थी। ये फायदा है मैथ का, बस एक यही फायदा है जो कि मैंने जिंदगी भर का फायदा गिना दिया कि कुछ भी कर लेना लाइफ में, असफल नहीं होगे। पर तैयारी अगर तुम दिल से, तैयारी तुम पूरी जी जान से लगा के करोगे। देखो जीतना, और पहली बात तो हारने नाम की कोई चीज होती नहीं है दुनिया में, या तो जीतोगे या सीखोगे। बोलते मैं फेल हो गया, फेल कहाँ हो गए भाई? एक एग्जाम में फेल होना जिंदगी में फेल होना नहीं होता। जिंदगी के इम्तिहान तो और भी है ना भाई, दो आगे बढ़ो, कुछ और करो जीवन में। समझ में आया? ऐसा देखा गया है कि जो बच्चे, ऐसा नहीं है कि बच्चे आईआईटी में नहीं गए, एनआईटी में नहीं गए, उनका भविष्य बर्बाद हो गया। आज वो अपने लेवल पे, आज वो अपनी जगह जो भी कर रहे हैं, जो पुराने बच्चे हैं, आप तो अभी ये कर रहे हो, वो आज भी अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे हैं, बहुत अच्छा कर रहे हैं, हद से ज़्यादा अच्छा कर रहे हैं। और बोल, तो ये जो, ये जो मन में जो किसी ने भर रखी है ना कि JEE नहीं निकला तो बर्बाद हो जाएगा करियर, दिमाग से निकाल देना। JEE के फायदे ही फायदे हैं, इसलिए तैयारी करनी है, नुकसान कुछ भी नहीं है। मैं ये कह रहा हूं तुम कहीं पर भी नहीं रुकोगे, क्योंकि तुम लोगों ने उस लेवल की जो तैयारी करी है, वो जो तुम्हारे अंदर फाइटिंग स्पिरिट है, जो तुम्हारा ब्रेन डेवलपमेंट है, उस, उस लेवल पे आ जाता है कि जिस लेवल से तुम्हारे सामने सारे रास्ते खुले हुए नजर आएंगे कि यार मैं तो ये भी कर सकता हूँ, मैं ये भी कर सकता हूँ। पर वो, वो लेवल लाने के लिए ना, ब्रेन के उस लेवल तक पहुंचने के लिए यार आपको एक बार जीवन में मेहनत तो करनी पड़ेगी, और वो भी पढ़ना पड़ेगा। तो आओ ना, करो हमारे साथ JEE की तैयारी, ईमानदारी से मेहनत करोगे तो जीवन में सफल होंगे। अब सुन लो, ये बात तो मैंने काम की बता दी। अब अगर थोड़ा सा भी मूड बना हो JEE की तैयारी करने का कि गुरुजी आपकी बात सौ टका सही है, हंड्रेड परसेंट सही बात कही, अब मेरा मूड बन रहा है JEE की तैयारी करने का, तो तुम लोगों के लिए एक बैच लेकर आ गया हूं मैं, और नाम है आरंभ बैच। बेटा जी ये बैच जो है JEE 2024, यानी कि 2024 में जो बच्चे JEE का एग्जाम देने वाले हैं उन बच्चों के लिए है आरंभ बैच। भूलना मत, नाम आरंभ बैच है। कर दो यार शुरू, तैयारी शुरू कर दो अगर अभी तक भी नहीं किया है। इस बैच में बेटा जी आपको डेली क्लासेस मिलने वाली है, डेली क्लासेस, वो भी रिकॉर्डेड मिलेगी पर नहीं मिलेगी, बिल्कुल न्यू क्लासेस मिलेंगी, पुरानी रिकॉर्डिंग्स हम नहीं दे रहे हैं, हमने बंद कर दी। अब बिल्कुल नई रिकॉर्डिंग्स मिल रही हैं। हफ्ते में एक बार लाइव आएंगे, आप लोगों के जो भी डाउट्स होंगे उनको सॉल्व करेंगे, करियर काउंसलिंग आपकी करते रहेंगे time to time, teacher slides आपको मिलने वाली है, होमवर्क आपको मिलने वाला है, और साथ साथ में इसके साथ प्रैक्टिस क्वेश्चंस भर भर के सारा की सारा जो गेम है वो प्रैक्टिस का है JEE का। इसीलिए बोला ना, क्वेश्चंस की इतनी प्रैक्टिस कर लेता है बच्चा कि उसका ब्रेन खुलने लग जाता है। देखो थ्योरी पढ़ने से काम नहीं चलता, इसीलिए तो JEE की तैयारी करते बच्चे, जो बच्चा JEE की तैयारी ईमानदारी से कर लेता है उसका ब्रेन ओपन हो जाता है।
ये मान ले कि ये ब्रेन ओपनर का काम करता है JEE. सच बता रहा हूँ, दिमाग खोल देगा तुम लोगों का, बिल्कुल दिमाग खोल देगा। जीतो नहीं जीतो वो बाद की बात है, लेकिन भविष्य में तुम्हारे अंदर ये कॉन्फिडेंस आएगा कि मैंने JEE की तैयारी करी थी एक टाइम पे और मैंने ईमानदारी से मेहनत करी थी, मैं कर सकता हूँ ये काम, क्योंकि मुझसे नहीं होगा तो फिर किसी से नहीं होगा। जो बच्चा JEE की तैयारी नहीं कर रहा वो क्यों करेंगे यार, उनका तो मैथ पहले ही भी वीक है, मैथ नहीं ली तभी तो JEE की तैयारी नहीं करी, तुम्हारी मैथ अच्छी है तभी तो तुम JEE की तैयारी कर रहे हो। ये वो टीचर्स है बेटा जी जो आपको पढ़ाने वाले हैं, आप पहचान गए होंगे, मैं हूँ आपके Sourabh Sir, ये जेके सर हैं, ये कामेश सर हैं और ये मनीष सर हैं। अब बात कर लेते हैं फीस की। बेटा जी इस कोर्स की जो प्राइस है मात्र मात्र पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है, यानी कि आपको सीधा सीधा चालीस परसेंट का डिस्काउंट दिया जा रहा है। इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, आपको कूपन कोड लगाना पड़ेगा A A R A M B H. फिर भी अगर कोई दिक्कत आ रही हो तो फ़ोन उठाइए, नंबर घुमाइए 01247158250। ये फ़ोन नंबर इसीलिए दिया है, कोई भी जानकारी, कोई भी जानकारी लेना है ऑल टाइम अवेलेबल है, फ़ोन करो। आप जहां पर मैसेज कर रहे हो उस मैसेज पर भी देखना, चैट जहां पर आप डिस्क्रिप्शन में जहां पर आप कमेंट कर रहे हो उसके ऊपर लिंक पिन की हुई है हमने आरंभ बैच ज्वाइन करने के लिए, और डिस्क्रिप्शन में भी हमने लिंक डाल रखी है। इसके साथ साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, Doubtnut I I Hindi I I T JEE. Clear है? तो चलिए बेटा जी, मेरे को बस यही बात बतानी थी कि आखिर JEE करनी ही क्यों है। बच्चे कई बार हमसे पूछते हैं कि सर आखिर JEE करनी ही क्यों है, तो उनके लिए जवाब है, ठीक है। तो अब आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर किसी सेशन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, हंसते रहना, मुस्कुराते रहना और हाँ जुड़े रहना डाउटनट के साथ। सो बाय बाय, धन्यवाद।